हेलो फ्रेंड्स, मैं उदित। इस वीडियो में हम बात करेंगे WooCommerce के अंदर हम Variable product कैसे बनाते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो Product सेक्शन में आएंगे और क्लिक करेंगे ऐड न्यू पे। एक Product हमने पहले बनाया था जो सिंपल Product था, अभी हम Variable product बना रहे हैं। तो Variable product के लिए मैंने जो अभी Product चूज़ किया है, एक ये शूज़ चूज़ किया है और एक ये shirt चूज़ की है, ठीक है। तो कोई भी एक पहले बना लेता हूँ। तो मैंने ये Product का नाम कॉपी कर लिया जो कि मैं यहाँ पे पेश करूँगा, ठीक है ना। जब हम अपनी वेबसाइट बनाएंगे तो ऑब्वियसली हमारे पास खुद के प्रोडक्ट्स होंगे तो हम डालेंगे। अभी I don't have any, इसलिए मैं, ठीक है ना, फ्लिपकार्ट या अमेजोन से कहीं से भी रेफरेंस लेके बना के दिखा रहा हूँ आपको। प्राइस इज़ 1699, लेकिन डिस्काउंट के बाद 1449 है, तो इसको कॉपी करा मैंने तो 1699, ठीक है। कैटेगरी क्योंकि मैंने शूज़ लिया है तो यहाँ पे लिया मैंने मेन शूज़, मेन शूज़ के अंदर मेन स्पोर्ट शूज़ ये लिया। एंड शूज़ पे भी क्लिक कर दो, दोनों में आना चाहिए। चाहो तो मेंस पे भी क्लिक कर सकते हो, लेकिन ठीक है। रेगुलर प्राइस 1699 और डिस्काउंटेड प्राइस 1449, ठीक है। तो ये लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब सेल प्राइस जो है ना, वो चाहो तो आप स्केड्यूल कर सकते हो कि एक सर्टेन पीरियड तक ही रहे, ठीक है ना, कब से कब तक रहे। अदरवाइज आप परमानेंटली रखना चाहते हो तो स्केड्यूल मत करो, ठीक है ना। अब जैसे शूज़ की बात हो रही है तो शूज़ की जो कैटेगरी है वो you know मान लो कि टेन परसेंट वाले जीएसटी में आएगा, मतलब टैक्स जो लगेगा इसका, तो वैसे चूज़ कर लेंगे। तो ये मैंने you know taxation का अलग वीडियो बनाया तो वो देख सकते हो, शिपिंग का अलग बनाया तो वो भी देख सकते हो। तो शिपिंग की जैसे बात करें तो यहाँ पे भी सपोज़ वेट जो है वो वन के जी है तो वन लिख दिया आपने, ठीक है। डायमेंशन जो है शूज़ की you know आप लिख सकते हो, इसके अंदर सेंटीमीटर्स में लिखना है तो थर्टी सेंटीमीटर्स, विड्थ में टेन एंड हाइट में भी हम लिख सकते हैं इसको अप्रॉक्सीमेटली टेन, ठीक है। तो चलो ऐसा दे दिया मैंने। शिपिंग के लिए ऊपर वन के जी है तो मैं ये वाला ले लेता हूँ। शिपिंग का वीडियो देखोगे तो इस चीज़ समझ में आ जाएगी कि मैं क्यों कर रहा हूँ, कैसे कर रहा हूँ। Product image की बात कर लें, मैंने डाउनलोड कर ली है, सिर्फ अपलोड करनी है। पाँच अभी मैं ले रहा हूँ, लेकिन ये जो मेन Product मैं क्रिएट कर रहा हूँ ये येलो के लिए है, तो येलो वाले पे टिक करते हैं और येलो ले लिया, ठीक है। अब क्योंकि ये Variable product होने वाला है, वैसे तो इस येलो के भी मैं अलग अलग एंगल ले सकता था, जैसे कि यहाँ पे दिए हुए हैं, ठीक है ना, लेकिन मैंने लिए नहीं वो। तो यहाँ पे क्या कर सकता हूँ मैं, चलो एक ही एंगल दिखाते हैं एंड नीचे Add Product गैलरी में जिसके अंदर हम बता सकते हैं कि और कौन-कौन से कलर में अवेलेबल है, और आप येलो के साथ साथ किसी दूसरे कलर को भी चूज़ करके खरीद सकते हो। लेकिन अगर मैं कोई भी कलर की बात कर रहा हूँ तो ये पर्टिकुलर फिर येलो नहीं लिखते ऊपर, ठीक है ना। अगर सिर्फ येलो बेच रहे हो तो ही येलो लिखो, अदरवाइज मत लिखो। Not plus running shoes for man, ठीक है, running sport shoes for man, ठीक है। अब नाम तो ऐसे ही आएगा, बाकी जो इसका यूआरएल होगा या इसका जो एसकेयू होगा, stock कीपिंग यूनिट, वो अलग होगा, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले नाम देना है, फिर कैटेगरी चूज़ करनी है, फिर उसके बाद आपने product की image और गैलरी इमेजेस डालनी है। फिर जो दो चीज़ें मैंने यहाँ पे शॉर्ट डिस्क्रिप्शन और मेन डिस्क्रिप्शन। उसके बाद मेन सेटिंग में आते हैं हम, जिसको जो ये वाला पार्ट है जहाँ पे हमने कुछ कुछ चीज़ें करी हैं अभी, ठीक है ना। पहले जनरल में आए थे, हमने प्राइस डाल दिया। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो हम बेसिकली product की बात कर रहे हैं कि Variable product है ये। Variable product का मतलब क्या होता है कि जैसे शूज़ है तो शूज़ एक you know इसमें बहुत सारे वेरिएशन है, मतलब सिक्स नंबर भी है, सेवन भी है, एट भी है, नाइन भी है, तो आप कौन सा लोगे। फिर आपने देखा येलो है, ब्लैक है, ब्लू है, ग्रे है, आप कौन सा लोगे। तो यहाँ पे कस्टमर अपने अकॉर्डिंगली चूज़ करेगा कि उसको कौन सा वेरिएशन चाहिए। तो हम यहाँ पे सिंपल product को सबसे पहले करेंगे Variable product. अब जैसे मैंने वेरिएबल करा, ठीक है, अब देखो सिंपल product में क्या क्या था पहले, जर्नल, इन्वेंट्री, शिपिंग। जैसे मैंने वेरिएबल लिया, ठीक है, आ रहा है अभी भी, लेकिन जर्नल के अंदर वो जो प्राइस आ रहा था ऊपर टैक्स से वो चला गया, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे कोई प्राइस होगा नहीं जब तक यूज़र अपना खुद का वेरिएबल you know variation set नहीं करेगा कि मुझे ये कलर लेना है, मुझे ये साइज़ लेना है, ठीक है ना, तब तक कोई प्राइस है ही नहीं। और हो सकता है अलग अलग कलर का अलग अलग प्राइस हो या अलग अलग साइज़ का अलग अलग प्राइस हो, सेम भी हो सकता है, अलग अलग भी हो सकता है, कम ज़्यादा भी हो सकता है, वो देखते हैं अभी, ठीक है। तो यहाँ पे हमने Variable product जैसे लिया तो यहाँ पे प्राइस वाला ऑप्शन हट गया, क्योंकि जब भी हम वेरिएशन वाला product लेते हैं तो कोई प्राइस नहीं होता, लेकिन जब हम product पेज पे जाके you know user variation choose करता है कि मुझे ये साइज़ और ये कलर चाहिए, तो अकॉर्डिंगली प्राइस आता है, ठीक है। जैसे केक की बात कर लो, हाफ के जी लेगा तो हाफ के जी का प्राइस, वन के जी लेगा तो वन के जी का प्राइस, ठीक है ना। वैसे अगर आपने एक ऑप्शन दे रखा है कि जो बेस है वो मिक्स फ्रूट चाहिए कि चॉकलेट चाहिए, उसका भी अलग का प्राइस, ठीक है ना। अगर आप बोलोगे कि जो उसकी आइसिंग है वो मुझे रेड वेलवेट में चाहिए या मुझे वैनिला चाहिए या मुझे चॉकलेट चाहिए, फिर अलग प्राइस, ठीक है ना। तो वैसा कुछ, तो वो Variable product के अंदर काउंट होता है, जहाँ पे यूज़र अपनी प्रेफरेंस के हिसाब से चीज़ें सेट करता है, फिर वेबसाइट उसको प्राइस बताती है, वो Variable product होता है। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले किया नाम डाला, फिर कैटेगरी एज यूजुअल जो मेन चीज़ है, फिर इमेजेस वगैरह हमने डाल दी। अब जैसे हम पेज पे देख रहे हैं कि you know यहाँ पे ये सब है, ये सब है, Product डिटेल्स के अंदर क्लिक करते हैं, ये सब आ रहा है। 450 ग्राम से मैंने वन के जी लिख दिया, ठीक है, कोई बात नहीं।
तो ये सब इसके Attributes हैं, colour yellow, outer material, model name, ठीक है ना, ideal for occasion, sole material, closure something, ठीक है। रीड मोर करें और भी है मतलब, ठीक है। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं। तो इसको अगर मैं जितनों को भी दिखाना चाहता हूँ, कॉपी कर लिया, Product पेज पे गए और इसको मेन डिस्क्रिप्शन में नहीं, इसको शॉर्ट डिस्क्रिप्शन में डालेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने कॉपी पेस्ट तो किया, लेकिन अजीब सा ही लग रहा है, ये सही से हुआ नहीं, आई थिंक कॉपी ठीक किया है वैसे तो, कलर येलो लेकिन नीचे आ रहा है कलर येलो, लेकिन कोई इशू नहीं है। थोड़ा सा मॉडिफिकेशन खुद से करना पड़ेगा यहाँ पे, क्योंकि अलाइनमेंट ठीक नहीं आई। आउटर मटेरियल, ठीक है, ज़्यादा चैलेंजिंग नहीं है, हो रहा है आराम से, ठीक है। ये सब छोड़ दो। तो ये सब जो मैंने अभी दिया, इसको सेलेक्ट करते हैं और इसको बुलेट में डाल देते हैं। बुलेट में सारे क्यों नहीं आए, तो कैसे आएंगे देखो, ऐसे एक एक को जाके बैक स्पेस एंटर, ठीक है। अब ये जो हमने दिया है शॉर्ट डिस्क्रिप्शन, ये कहाँ आता है वो देखते हैं। तो ये व्यू Product कर लेते हैं न्यू टैब में, image अपनी जगह पे आएगी, राइट साइड में टाइटल अपनी जगह पे आएगा। ये जो मैंने अभी डाला है शॉर्ट डिस्क्रिप्शन वो यहाँ पे आ गया, ठीक है। क्योंकि Variable product है तो ना यहाँ पे मैंने क्वांटिटी का कुछ ऑप्शन दिख रहा है मुझे अभी तक, ना प्राइस दिख रहा है, तो देखेंगे, लेकिन कलर ज़रूर दिख रहे हैं अलग अलग, ठीक है। अब इसके अंदर देखो और क्या करते हैं हम, अभी तक ये Variable product है तो देखते हैं, ठीक है। ये सब हमने कर लिया। अब मेन डिस्क्रिप्शन अगर डालना चाहते हो तो डाल सकते हो, अदरवाइज छोड़ भी सकते हो। तो मेन डिस्क्रिप्शन फ्लिपकार्ट तो डालता नहीं है, तो हम कॉपी कहाँ से करेंगे, तो छोड़ देते हैं हम भी, ठीक है। लिव it for now, कुछ भी डाल देता हूँ कंटेंट अभी कि आपको दिखाने के लिए कि एक्चुअली ये आता कहाँ है। दो ही पैराग्राफ बहुत है। अपडेट करते हैं, Product पेज पे चलते हैं और रिफ़्रेश करते हैं इसको। तो ये जो नीचे डिस्क्रिप्शन आ गया जो मैंने अभी दिया, ठीक है। एडिशनल इन्फॉर्मेशन में वेट और डायमेंशन जो मैंने दिया था, रिव्यूज़ अभी नहीं है, ठीक है। अब देखो क्या करते हैं, तो मैंने एक डाला, दूसरा गैलरी डाला, तीसरा टाइटल डाला, चौथा शॉर्ट डाला, पांचवा डाला डिस्क्रिप्शन, सिक्स जो था ये वेट और डायमेंशन कहाँ से डाले वो दोबारा दिखा देता हूँ। नीचे आते हैं, हमने Product डेटा में Variable product लिया था, जनरल के अंदर ये सब सेटिंग, इन्वेंट्री के अंदर एस के यू जैसे सेट कर सकते हैं, जैसे brand name B WordPress pro, B WordPress pro, ठीक है ना। Product का नाम क्या है, नॉर्थ प्लस, तो नॉर्थ प्लस का एन पी ले लेते हैं, ब्रांड रनिंग शूज़, ठीक है, रनिंग रनिंग शूज़ मैन, ठीक है ना। अब पर्टिकुलरली अगर येलो कलर होता तो मैं आगे कलर लगा देता यहाँ पे। तो जब भी शूज़ की बात होगी तो आइडिया किससे हो जाएगा, जैसे बी डब्ल्यू पी तो आपका ब्रांड नेम हो गया, बी वर्डप्रेस प्रो, उसके बाद north plus, then running shoes R S, S S sport shoes, C S casual shoes, L S leather shoes, ऐसे डिफरेंट डिफरेंट हो जाएगा, एंड एम फॉर मेन, ठीक है। उसके बाद enable stock management at product level, stock quantity ten ले लिया। ये लेने के बाद अपडेट करते हैं, देखते हैं पेज पे कुछ हुआ तो। क्वांटिटी चूज़ करने का ऑप्शन नहीं आ रहा था अभी तक, तो आता है कि नहीं आता। This product is currently out of stock and unavailable. तो फिर से रिफ्रेश करें एक बार, अभी तक नहीं आया, तो देखते हैं कैसे आएगा। इन्वेंट्री, ठीक है, क्योंकि Variable product है में भी शायद इसलिए नहीं आ रहा। तो देखते हैं, कंप्लीट करते हैं सारी चीज़ों को, फिर बात करेंगे। तो आ जाते हैं फिर से Product डेटा में एंड जर्नल इन्वेंट्री में जो चीज़ हमने करनी थी कर दी। शिपिंग के अंदर मैंने अभी वेट और डायमेंशन डाला था, नीचे शिपिंग क्लास भी चूज़ कर ली है। लिंक Products क्योंकि अभी कोई है नहीं तो अभी नहीं कर सकता मैं, और जो भी मैंने एक Product पहले बनाया हुआ है वो मोबाइल है, तो शूज़ के साथ उसका कोई रिलेशन नहीं है, ना रिलेटेड में ना एक्सेसरीज में। अगली चीज़ है Attributes. तो Attributes क्या होते हैं शूज़ के? तो शूज़ के Attributes यही होते हैं जो ऊपर दिए हैं यहाँ पे। आउटर मटेरियल क्या है, सोल मटेरियल क्या है, क्लोजर क्या है, ये सब बेसिकली उसके Attributes होते हैं। Attributes दो एंगल से सोचो। Attributes वो चीज़ें हैं जो एज अ स्पेसिफिकेशन भी दिखते हैं, और Attributes वो चीज़ें हैं जब कोई भी आके रनिंग शूज़ की कैटेगरी के पेज पे जाएगा, जहाँ पे बहुत सारे रनिंग शूज़ होंगे हर ब्रांड के, तो लेफ्ट साइड में जो सॉर्टिंग ऑप्शंस आते हैं, फिल्टर आते हैं, वो फिल्टर से आपका ये वाला Product तभी आएगा जब इसमें Attributes डाले होंगे। तो जो Attributes है ना वही फिल्टर में शो करता है। जैसे आपने कलर डाल दिया, लेफ्ट साइड में येलो पे क्लिक किया तो येलो शूज़ आ जाएंगे, टेन नंबर पे क्लिक किया तो टेन नंबर वाला जो अवेलेबल है जहाँ पे वो आ जाएगा, ठीक है ना। और उसके बाद फिर मैंने बोला कि मुझे सोल में ये पर्टिकुलर मटेरियल वाला सोल चाहिए तो वो वाले Product आ जाएंगे। तो मैं Attributes डालूंगा तभी तो वो लोकेट करेगा ना कि ये Attributes किस Product से मैच करते हैं। तो Attributes डालना बहुत ज़रूरी है। तो Attributes मैंने जब एक सिंगल Product बनाया था तो मैंने कुछ बनाए थे, लेकिन अभी क्योंकि मैं शूज़ की बात कर रहा हूँ तो शूज़ में आई थिंक कलर का ऑप्शन तो चल जाएगा, लेकिन बाकी सब कोई चीज़ें शूज़ में होती नहीं। यहाँ पे मुझे एक चीज़ और ऐड करनी है Attributes में, मेनली शूज़ के लिए दो ही होती है, एक उसका कलर एक उसका साइज़, ठीक है। देखते हैं और भी चीज़ें दिखा सकते हैं। तो कैसे क्रिएट करेंगे, तो पहले हम देख लेते हैं कि शूज़ में हम कौन कौन से Attributes डाल सकते हैं। तो मैं इस मेन पेज पे आऊँगा ना तो उतना समझ में नहीं आएगा, तो मैं आपको शूज़ के पेज पे लेके चलता हूँ। कैटेगरी का पेज खुलेगा और यहाँ लेफ्ट साइड में आप देख रहे हो पहला फिल्टर है प्राइस, दूसरा मेन फिल्टर आएगा टाइप्स ऑफ शूज़, तो ये क्या है, रनिंग शूज़ है, तो टाइप भी लेना है। फिर ओकेजन कैजुअल है कि स्पोर्ट्स है, ठीक है। फिर कलर लेना है, फिर थीम, थीम छोड़ दो, ब्रांड ले सकते हैं, साइज़ लेना ही है हमने, कस्टमर रेटिंग छोड़ दो, अवेलेबिलिटी ये भी छोड़ दो। तो मेनली जो मुझे लगता है लेना चाहिए वो साइज़ तो लेना ही चाहिए, ब्रांड भी लेना चाहिए, कलर भी लेना चाहिए, टाइप लेना चाहिए, बस ये चार तो ज़रूरी है यहाँ पे। तो चलो कैसे बनाते हैं वो देखते हैं। तो अब हम Attributes की बात कर रहे हैं, तो एक एट्रीब्यूट कलर का तो मिल गया, बाकी बाकी तो नहीं है, तो बाकी नहीं है तो कहाँ से बनेंगे। तो इस प्रोडक्ट को पहले मैं एक बार अपडेट कर दूँ एंड इसी पेज में लेफ्ट साइड में option all products, add new category, tags और लास्ट में Attributes. तो इसको मैं न्यू टैब में खोल रहा हूँ। Attributes के अंदर ये सब Attributes मैंने ऑलरेडी बनाए हुए हैं मोबाइल के हिसाब से। अभी यहाँ पे जो मैंने देना है, अब क्योंकि अभी तो देखो मैं एक कोर्स के लिए बना रहा हूँ सब चीज़ें, तो मैं बहुत सारे प्रोडक्ट्स ले सकता हूँ कोई भी, तो मैंने उतना सोचा नहीं कि मैं कौन सा प्रोडक्ट लूँगा, तो मैंने बस ठीक है। तो हो सकता है कि उसमें Attributes क्लैश कर जाएँ, जैसे मोबाइल का भी साइज़ होता है तो शूज़ का भी साइज़ होता है, टी शर्ट का भी साइज़ होता है। अब शूज़ का साइज़ होता है nine ten eleven twelve, T shirt का साइज़ होता है स्मॉल मीडियम लार्ज, मोबाइल का साइज़ होता है four point seven five, five point five और सिक्स। तो तीनों में साइज़ है, साइज़ कॉमन है, तो इसलिए मैं पर्टिकुलर लिख रहा हूँ शूज़ साइज़ ऐसे, ठीक है ना। तो शू साइज़ के नाम से एक मैंने एट्रीब्यूट क्रिएट कर दिया। फिर मैं क्रिएट कर रहा हूँ यहाँ पे शू टाइप एट्रीब्यूट। फिर मुझे कलर का तो ऑलरेडी है मेरे पास, और एक और कौन सा करना था, ब्रांड, राइट। अब यहाँ पे देखो तो ब्रांड ऑलरेडी है, ठीक है ना, तो यहाँ पे पर्टिकुलर करना पड़ेगा। जैसे ये वाला ब्रांड है तो इसको मोबाइल ब्रांड करना पड़ेगा, जैसे इसको शू ब्रांड किया है। Add attribute देखते हैं। तो अब ये हमारे पास नीचे चलते हैं, शू के तीन ऑप्शन आ गए और कलर तो हमने नॉर्मली रखा हुआ। अब कलर जो मैं शूज़ के डालने वाला हूँ यहाँ पे, जो मैंने डाले हैं एक्चुअली में, वो है येलो। तो येलो के एट्रीब्यूट में है, येलो तो है नहीं, तो पुराने वाले जो कलर्स हैं उसी के अंदर मैं एक नया ऐड कर सकता हूँ कलर येलो, नेम में डलेगा और सीधा इसको ऐड न्यू कलर कर देंगे, ठीक है। और कौन कौन से साइज़ मतलब कलर्स लिए मैंने, black, blue, burgundy and grey. तो यहाँ पे Attributes में ग्रे है, ग्रे है, बर्गेंडी नहीं है, वो भी ले सकता हूँ।
ठीक है, ऐड न्यू कलर, तो कलर्स तो हो गए। चलते हैं वापस से Attributes वाले पेज पे और शू टाइप पे आते हैं। कॉन्फ़िगर टर्म्स पे क्लिक करना है, कॉन्फ़िगर टर्म्स टाइप्स के अंदर रनिंग शूज़ कौन कौन से टाइप्स होते हैं वो भी देख लेते हैं ना। Walking shoes, football shoes, training and gym shoes, walking shoes, training and gym shoes. ठीक है, एक आधा और दे देते हैं, फुटबॉल शूज़। फिर Attributes पे चलते हैं, शू ब्रांड, कॉन्फ़िगर टर्म्स कोई भी ले सकते हैं, एडिडास, नाइक, प्यूमा, वुडलैंड। ठीक है, और भी हो सकते हैं, बहुत सारे ब्रांड्स होंगे। ब्रांड्स तो बहुत सारे लोकल ब्रांड्स भी आए होंगे यहाँ पे। देखो एडिडास, रीबॉक, स्केचर्स, तो हाँ ये सब भी ले सकते हैं, जिसमें भी आप डील करते हो वो ले लो बस। चलो वापस Attributes में चलते हैं। अब बहुत सारे Products डालोगे, बहुत सारी वैरायटी डालोगे तो सोचो Attributes कितने बन जाएंगे, हज़ारों में Attributes बन जाएंगे, बनाने पड़ेंगे लेकिन तभी फिल्टर ढंग से काम करेगा। साइज सिक्स नंबर से शुरू करेंगे, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, बस। ठीक है, तो ये तो साइज़ ले लिए। अब फिर से Attributes पे चलते हैं। तो ऑलमोस्ट हमने Attributes बना लिए। अगला Product वैसे मैं टी shirt डालने वाला हूँ, तो टी shirt के अंदर भी साइज़ अलग होता है, ठीक है ना, तो वो भी अभी से ही बना लेता हूँ मैं। T shirt size, add attribute, T shirt में साइज़ होता है और कलर होता है, कलर तो ऑलरेडी है हमारे पास। अब टी shirt साइज़, अब इसके अंदर साइज़ जो होता है कॉन्फ़िगर टर्म्स, स्मॉल से शुरू करेंगे, Medium, large, extra large, extra extra large. और लेना चाहें तो इसमें एस से भी नीचे एक एक्सएस भी ले सकते हैं। ठीक है, चलो स्मॉल से शुरू करते हैं। ठीक है, तो ये टी शर्ट का भी कलर और साइज़ डन हो गया। अब चलते हैं वापस से अपने प्रोडक्ट में और एक बार इसको कर लेते हैं रिफ़्रेश। अभी बात हो रही है शूज़ की, running shoes, running sports shoes for men. ठीक है, तो हम आ गए Attributes के अंदर। Attributes, Attributes के अंदर अभी जो हमने ऐड कर रहे हैं वो भी आ गए। तो कलर ले लो, add, shoe brand add, shoe size add and shoe type add. ठीक है, तो यहाँ पे कलर की बात हो रही है तो कलर इज़ येलो, तो येलो ले लो यहाँ पे। ठीक है, अब येलो कलर तो ठीक है, लेकिन और कलर्स का भी तो ऑप्शन दे रहा हूँ ना कि ये भी ले सकते हो आप। तो येलो के साथ साथ black, blue, burgundy and grey, पांच कलर का, क्योंकि Variable product है ना, तो ये सारे कलर्स मुझे दिखाने पड़ेंगे। ठीक है, ब्रांड, ब्रांड में चलो मैं अभी ले लेता हूँ कि ये वैसे तो कैंपस है ये, तो मुझे बना लेना चाहिए था वैसे, पर कोई बात नहीं, बना लेता हूँ। Attributes, shoe brand, configure terms, campus हो गया। पेज को एक बार अपडेट कर लेता हूँ। Attributes, ठीक है, कलर हो गया, इसको बाद में देखेंगे अभी, और ऐड कर लेते हैं shoe brand add, shoe size and shoe type. ठीक है, ब्रांड के अंदर कैंपस, ब्रांड तो एक ही रहेगा, एंड शू साइज़ में हम सब लेंगे सिक्स, सब लेने हैं तो Select ऑल कर दो, सारे आ जाएंगे। शू टाइप, ये रनिंग शूज़ है तो सिर्फ रनिंग वाला लेंगे। Save attributes, और ये तो सिंपल प्रोडक्ट की तरह बन रहा है अभी, इसके अंदर हमने ये सब ऐड कर दिए सिंपल, और सब में आगे क्या टिक हुआ हुआ है, visible on the product page. तो visible on the product page का मतलब क्या, अगर रिफ्रेश करूँगा तो कहाँ आएगा, ये आएगा आपका एडिशनल इंफॉर्मेशन के अंदर आ गया, देखो यहाँ पे ये चारों चीज़ें, ठीक है। तो यहाँ पे दिखाने के लिए तो ठीक है ये, लेकिन क्योंकि ये Variable product है तो कुछ वेरिएशन चूज़ करने के लिए तो ऑप्शन आया नहीं अभी। तो Attribute से ही हम वेरिएशन बनाएंगे। कैसे? अब मुझे वेरिएशन में क्या दिखाना है, मुझे यूज़र को कलर का ऑप्शन देना है और मुझे यूज़र को साइज़ का ऑप्शन देना है। शू टाइप का तो देना नहीं है, तो उन दोनों पे क्लिक करना ही नहीं है। तो इसको करो पहले सेव। जिन Attributes को वेरिएशन में यूज़ करना है उसको सेव कर लिया। सेव करने के बाद वेरिएशन है अगला ऑप्शन। सिंपल Product लेते हैं तो ये वेरिएशन नहीं आता, Variable product लिया इसलिए वेरिएशन आया। Add variation, तो कितने वेरिएशन लिए मैंने, साइज़ का और कलर का। पांच कलर हैं और छः से बारह तक, छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, सेवन साइजेस हैं। सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव वेरिएशन बनने वाले हैं यहाँ पे। देखो कैसे, create variation from all attributes. तो वो बोल रहा है कि आप मैक्सिमम फिफ्टी बना सकते हो, लेकिन उससे ज़्यादा भी बना सकते हैं, कोई इशू नहीं है। थर्टी फाइव Variations एडिट, मतलब एक कलर के साथ साइजेस, दूसरे कलर के साथ, तीसरे कलर के साथ। तो जैसे आप देख रहे हो ब्लैक का छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ब्लू का छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, फिर अगला कलर, ठीक है। तो अब शूज़ का मतलब आप मान लो कि प्राइस तो सेम ही है, कोई भी कलर ले लो, कोई भी साइज़ ले लो। तो जब मैं इसके अंदर जाऊंगा तो एस के you number अगर you know इस साइज़ का अलग है तो अलग कर सकते हो आप। वेरिएशन का प्राइस देना ही पड़ेगा, अलग है तब भी दो और सेम है तब भी दो। तो यहाँ पे सपोज मान लो मैं हज़ार रुपये का शूज़ है ये, सेल्स प्राइस कुछ नहीं दे रहा, वेट डायमेंशन अपने आप उठा ली, shipping class same as parent, class same as parent, ये सब हो गया। अब ये कौन सा Product है, ब्लैक, तो यहाँ पे ये image का ऑप्शन दिया हुआ है, तो मैं यहाँ से पर्टिकुलरली ब्लैक चूज़ कर सकता हूँ, ठीक है ना। तो देखते हैं क्या होता है इससे। ये डल गया। अभी मैं एक ही डाल के दिखा रहा हूँ आपको कि ये एक डालने से पेज पे प्राइस आया है कि नहीं आया, या चूज़ करने का ऑप्शन आया है कि नहीं आया। तो कुछ तो आ गया। जैसे मैंने वेरिएशन चूज़ किया तो हज़ार रुपये आ गया लिखा हुआ। Choose an option black and choose an option colour ten. तो इसका अच्छा ये मैंने चूज़ किया है, मैंने वहाँ पे एक्चुअली कौन सा लिया है अभी देखते हैं एक बार। Variations में आके ब्लैक टेन नंबर ही लिया मैंने, थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। तो प्राइस ऑटोमेटिकली रिफ्लेक्ट कर रहा है वहाँ पे, ठीक है। एक्सक्लूसिव ऑफ जीएसटी है सारे प्राइसेस, जीएसटी अलग से लगेगा, ठीक है। तो अब देखो इसमें और क्या कर सकते हैं हम, देखते हैं एक बार। तो वापस से चलो फटाफट से, एंड फटाफट से करना पड़ेगा ये। ब्लैक कलर ले लिया, बंद करो इसको, सेकंड ओपन करेंगे, यहाँ पे भी हम ब्लैक कलर लेंगे, सेट Variation इमेजेस, प्राइस में थाउजेंड रुपीज़, ठीक है, तो ब्लैक का मैंने सिक्स तक, चलो ब्लैक का पूरा ले लेते हैं, अदरवाइज़ कंफ्यूजन रहेगी। तो ये पूरा एफर्ट करना पड़ेगा। एक सेपरेट वीडियो में बताऊंगा कि बल्क Products कैसे अपलोड करते हैं थ्रू एक्सेल फाइल। तो उसमें हम एक Product क्रिएट करके उसकी एक्सेल निकाल लेंगे और उसकी के हिसाब से बाकी बना के अपलोड कर देंगे तो सारे Products आ जाएंगे। ठीक है, तो ये ब्लैक का मैंने कर दिया। अभी सब बाकी कलर्स का सिर्फ मैं टेन नंबर लूँगा, ब्लू का भी ओनली टेन। प्राइस में चलो मैं ले लेता हूँ Variation, ऐसे ग्यारह सौ कर दिया मैंने। ब्लू का टेन, अब बर्गंडी का टेन, इसका प्राइस मैंने कर दिया ट्वेल्व हंड्रेड। पहले इसको अपडेट कर लेते हैं, फिर नीचे आके हम Variations और Variation में आके हम नेक्स्ट करेंगे। सबका सिर्फ टेन नंबर लेंगे। बर्गंडी का ले लिया, अब ग्रे का ten number, grey price thirteen hundred लेते हैं इस बार। ठीक है, ग्रे के बाद येलो, प्राइस लेते हैं फोर्टीन हंड्रेड। तो ऐसे आप प्राइस दे सकते हो इफ़ you want, नहीं भी देना तो कोई बात नहीं। ये मैंने यहाँ पे सेव किया, फिर ऊपर आके अपडेट किया, फिर Product पेज पे आया और किया रिफ़्रेश। अब देखो क्या हुआ, मैंने हज़ार पे मिनिमम दिया और मैक्सिमम चौदह सौ दिया, तो ये रेंज बनी हुई आ गई यहाँ पे। तो ये हटाते कैसे वो देख लेंगे अभी। तो चूज़ एन ऑप्शन, ये तो कोई Product आए ही नहीं। तो यहाँ पे देखो एक चीज़ जो बहुत करनी चाहिए थी हमें ध्यान से, वो क्या थी, Variations में आओ और जो भी हमने Variations बनाए हैं, आपको बाय डिफ़ॉल्ट Variation कौन सा दिखाना है। मुझे बाय डिफ़ॉल्ट कलर दिखाना था येलो और मुझे दिखाना है दस नंबर। तो अगर मैं ये दिखाऊंगा तो चौदह सौ वाला प्राइस दिखेगा सबसे पहले। तो चलो देख लेते हैं एक बार। तो ये लेने के बाद सेव चेंजेस, और क्या लिखा है ऊपर, डिफ़ॉल्ट। बाय डिफ़ॉल्ट जब यूज़र पेज पे जाए तो क्या आना चाहिए। अपडेट करते हैं, पेज पे चलते हैं, एक बार रिफ्रेश करते हैं। ठीक है, तो ये नीचे भी प्राइस लिखा हुआ आएगा जो भी यहाँ पे चूज़ करेंगे। तो चौदह सौ एक्सक्लूसिव ऑफ जीएसटी लिखा हुआ आ गया। अगर मैं यहाँ पे अभी ब्लैक का टेन नंबर लेता हूँ तो हज़ार हो जाएगा। ऐसे अगर मैं ब्लू का लेता हूँ तो ग्यारह सौ हो जाएगा।
ठीक है, कलर चेंज कर रहा हूँ तो क्योंकि कलर के हिसाब से मैंने वेरिएशन दिया है। बरगंडी में ट्वेल्व हंड्रेड, ग्रे में थर्टीन हंड्रेड, येलो में अगेन फोर्टीन हंड्रेड। अब मेन मेरा कंसर्न है कि ये हट जाए हज़ार से चौदह सौ। तो देखो कैसे गूगल पे जाके लिखेंगे WooCommerce price range remove. तो WooCommerce की खुद की भी साइट आती है इसके अंदर, hide price range from WooCommerce variable products. ठीक है, तो यहाँ पे रिमूव प्राइस रेंज की बात हो रही है, तो ये पूरा एक कोड दिया है इन्होंने, और ये कोड हमें कहाँ डालना है, फंक्शन डॉट पी एच पी। बताता हूँ कहाँ होती है ये फाइल। तो इसको सिंपली कॉपी कर लो। पहले दो कोड मैं बताऊँगा, वो दोनों डालने हैं। पहले तो ये बड़े वाला कोड डालना है, ठीक है। इससे क्या होगा, जैसे ये कोड डालोगे तो वो रेंज हट के ना फ्रॉम आ जाएगा, तो ये भी नहीं चाहिए मुझे। अब फ्रॉम को हटाने के लिए फिर ये वाला कोड भी डालना पड़ेगा, उसके बाद ऐसा हो जाएगा सिंपल। तो प्राइस तभी आएगा जब ऑप्शन कोई सेलेक्ट करोगे, ऊपर जो बाय डिफ़ॉल्ट प्राइस लिखा है वो नहीं आएगा। ठीक है, तो चलते हैं हम एक बार अपीयरेंस के अंदर जाना होता है और थीम एडिटर में जाना होता है। यहाँ पे मिलेगा आपको फंक्शन डॉट पी एच पी। ये फाइल होती है आपकी थीम फोल्डर के अंदर। अगर आप you know अपने फाइल मैनेजर से जाके डालोगे तो बात कर रहा हूँ मैं। तो जैसे ही आपने खोला, सामने दिख रहे फंक्शन डॉट पी एच पी, और फंक्शन डॉट पी एच पी में एकदम लास्ट में चले जाओ जहाँ पे ख़त्म होती है, जितनी भी बड़ी छोटी है लास्ट में चले जाओ, और ये लास्ट में आ गए। इसके बाद भी दो चार स्पेस दे दो और यहाँ पे पेस्ट कर दो, फिर एक दो स्पेस दे दो, और चलो पहले ये इससे देख लो क्या हो रहा है। ये जो थाउजेंड टू फोर्टीन हंड्रेड लिखा है, अब लिखा होगा फ्रॉम थाउजेंड रुपीज़। अब फ्रॉम भी नहीं चाहिए मुझे, फ्रॉम भी नहीं चाहिए तो फिर ये छोटे वाला लगाएंगे। इसको जाके यहाँ पे नीचे कर दिया पेस्ट, अपडेट फाइल, और अब जाके देखोगे तो ऊपर वाला पार्ट चला जाएगा, गॉन। सही लग रहा है अब, ठीक है ना। अब रेटिंग वगैरह तो ऊपर आ जाएगी बाद में, लेकिन प्राइस आपके नीचे ही आएगा, जैसा ऑप्शन चूज़ करोगे वैसे प्राइस आएगा। ठीक है, तो अब जैसे ब्लैक है, ब्लैक के अंदर मैंने दिया तो सारे हैं, लेकिन सब में प्राइस सेम ही रखा है, इसलिए कुछ वेरिएशन दिखेगा नहीं यहाँ पे। लेकिन यहाँ से जब ऑर्डर देंगे तो साइज़ सिक्स का और ब्लैक कलर का ऑर्डर जाएगा आगे, तो उनको भी समझ में आएगी कि ऑर्डर किस चीज़ का है, ठीक है ना। और बाय डिफ़ॉल्ट अभी सब में टेन stock था तो टेन ही दिखा रहा है, अदरवाइज़ आप हर कलर की और जो उसका साइज़ है उसका अलग से इन्वेंट्री दे सकते हो कि किसमें कितने कितने प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे ये ब्लैक कलर ऐसा ड्रॉप डाउन में आ रहा है, अभी ड्रॉप डाउन के अलावा कोई और लुक नहीं आ सकती, ठीक है। तो चलो एक, एक प्लगइन डाल के देखते हैं। तो प्लगइन डालते हैं और प्लगइन में लिखते हैं Variation एंटर करते हैं और यहाँ पे एक प्लगइन आ गया जिसका नाम लिखा हुआ है Variation swatches for WooCommerce. ठीक है, जो कलर ड्रॉप डाउन में आ रहे थे ना वो ऐसे आ जाएंगे, जो you know size आ रहे थे वो ऐसे आ जाएंगे, तो बेटर है। दो लाख लोगों ने डाला हुआ है तो अच्छा ही है, फाइव स्टार रेटिंग है तो और भी अच्छा है, कंपेटेबल है वो भी अच्छा है, अपडेट भी होता रहता है वो भी ठीक है। एक्टिवेट कर लेते हैं। अब एक्टिवेट करने के बाद देखते हैं कि इस प्लगइन में कुछ करना होता है या ऑटोमेटिकली हो जाता है। ठीक है, ये रहा प्लगइन, तो सिंपल सब इनेबल किया ही हुआ है। एडवांस छोड़ दो, ये सब सेटिंग ऑलरेडी है तो छेड़ते नहीं है, और सिंपली पेज पर चल के रिफ़्रेश करके देखते हैं होता क्या है। ठीक है, ऐसा कुछ हो गया। अब ये इसमें भी अगर ब्लैक ब्लू ये सब कलर आ जाते तो और अच्छा लगता, थोड़ा और डिफरेंट लगता। अभी क्लिक कर रहा हूँ, ऊपर लिखा हुआ आ रहा है। ठीक है, थोड़ी सी लुक चेंज हो गई यहाँ पे। अभी इसमें तो मैंने कुछ दिया ही नहीं ना, इसलिए basically product is not available आ रहा है। तो चलो Variation स्वैचेस में स्टाइल में चल के देख लेते हैं क्या कर सकते हैं। Tool tip background, pro feature, pro feature, pro feature, item styling, ये तो कलर से रिलेटेड बात हो रही है। होवर ब्लैक, होवर कर रहे हैं तो ब्लैक हो रहा है। अच्छा, ऊपर लिखा हुआ आ रहा है, से टूल टिप बोलते हैं इसको। तो टूल टिप में कुछ भी चेंज करना है तो वो कह रहे हैं कि प्रो प्लान में है वो। ठीक है, तो देखते हैं एक बार सिंपल में दोबारा चलते हैं। राउंड शेप स्क्वायर से ज़्यादा अच्छे राउंड लगते हैं, लेकिन हमारा कंटेंट जो है ना वो थोड़ा सा बड़ा बड़ा है, तो हो सकता है राउंड सर्कल्स फिर बहुत ही ज़्यादा बड़े बन जाएंगे या कंटेंट बाहर आएगा। लेकिन ये कलर्स लिखे क्यों हैं, ये कलर्स आ क्यों नहीं रहे, ये कलर्स ही आ जाए यहाँ पे तो ज़्यादा बढ़िया है। देखते हैं कैसे। ठीक है, एडवांस में चलते हैं। इसको अगर अनटिक कर देता हूँ मैं तो देखते हैं क्या आता है। नीचे वाला तो छोटा था तो वो तो ठीक आ रहा है, पर इसके अंदर I want कि ब्लैक कलर, ब्लू ये सब दिखे यहाँ पे, तो वो ज़्यादा अच्छा लगता है। तो देखते हैं कैसे हुआ। सब प्रो फीचर्स के अंदर है, एक्टिव शॉप के अंदर भी प्रो फीचर्स में है, स्टाइल में ही है जो भी है। Premium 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 premium, all premium. ठीक है, परफॉर्मेंस में क्या है, डेफर कर सकते हैं पेज स्पीड के लिए अगर कह रहा है तो। सेव चेंजेस कर दो।
ठीक है, तो जैसे अब यहाँ तो वो ऑप्शन मिल नहीं रहा है, तो उसके लिए अब हम, क्योंकि ये सब चीज़ें हम Attributes की ना लुक एंड फील चेंज करने के लिए कर रहे हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन नहीं है, तो हम चलते हैं अपने Attributes के अंदर। तो Products के अंदर Attributes में चलते हैं और अभी के लिए हम बात कर रहे हैं अपने कलर एंड शू साइज़ के Attributes की। तो देखते हैं इन दोनों में चल के। तो हम सबसे पहले चलते हैं कलर के अंदर, कलर को एडिट करते हैं। कलर को एडिट करा तो ये एक नया ऑप्शन आ गया जो पहले नहीं आ रहा था। इनफैक्ट दो ऑप्शन आ गए, enable archives, enable this if you want this attribute to have a product archives in your store, इसको एनेबल कर दो। और टाइप के अंदर क्या दिखाएंगे, कलर दिखाना है, image दिखानी है कि बटन दिखाना है। तो पहले मैं कलर करके देखता हूँ, यहीं पर रहते हैं अभी हम, और जो भी चेंजेस हम कर रहे हैं वो एक बार पेज पे कैसे रिफ्लेक्ट होते हैं वो देख लेते हैं। ठीक है, तो ये कलर तो लिखा हुआ आ रहा है लेकिन अंदर कलर्स नहीं आ रहे, तो देखते हैं वो कैसे होगा। इसको करने के बाद अगर हम बैक टू Attributes करें और कॉन्फ़िगर आइटम्स में भी जाके एक बार देख लें कि वहाँ पे भी कुछ सेटिंग में तो करना नहीं पड़ेगा। तो कॉन्फ़िगर टर्म्स में चलते हैं और ब्लैक पे चलते हैं जो ऑलरेडी बनाया हुआ है। ठीक है ना। तो पहले सिर्फ हमने नाम दिया था, स्लग भी अपने आप आ गया और डिस्क्रिप्शन था। अब ब्लैक में यहाँ पे हमें कलर चूज़ करना है। कलर चूज़ किया, अपडेट किया, तो देखते हैं ब्लैक पे ब्लैक आया कि नहीं आया। ठीक है, परफेक्ट आ गया। तो पहले हमने ये प्लगइन डालना है, प्लगइन में कुछ छेड़खानी नहीं करनी। फिर हमने मेन Attributes पे जाके उसको आर्काइव को एनेबल करके नीचे कलर, image या जो थर्ड ऑप्शन है वो चूज़ करना है। फिर हमने कॉन्फ़िगर टर्म्स में जाके उसको भी एडिट करना है। तो थोड़ा सा टाइम टेकिंग है लेकिन करना पड़ेगा। तो ब्लैक हो गया एंड अभी ब्लू का देख लेते हैं, अपडेट, फिर बैक टू कलर Attributes. ठीक है, देखो यहाँ पे भी आता जा रहा है, तो लुक एंड फील थोड़ा अच्छा हो रहा है इससे। बरगंडी देख लेते हैं कैसा कलर होता है बरगंडी, ठीक है, लाइक मरून जैसा कुछ कलर है। ठीक है, ये ले लो।
ठीक है, तो वो ड्रॉप डाउन से थोड़ा सा ज़्यादा बेटर लुक एंड फील देते हैं ये। ग्रे लेते हैं क्योंकि ग्रीन तो है नहीं हमारे पास अभी, लेकिन सबका देना ही है, तो ये थोड़ा सा टाइम टेकिंग हो जाएगा। Grey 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 black लेते हैं और ग्रे पे कहीं पे ऐसे कर लेते हैं अपडेट। एंड लास्ट जो है हमारे पास yellow. Back to colour attributes, edit. ये येलो तो नहीं है एग्जैक्टली, लेकिन ठीक है। अब अगर जैसे मैंने तो कलर्स दे दिए, तो रिफ्रेश कर लेता हूँ पेज को एक बार, तो सारे कलर्स आ जाने चाहिए। अब थोड़ी सी लुक अच्छी आती है इसे देखो, वेरिएशन स्वैचेस प्लगइन डालने से। अब मैं दोबारा जा रहा हूँ Attributes पे एंड कलर की बात कर लेते हैं। वो आप दोबारा कलर को एडिट करें, टाइप में कलर की जगह पे अगर image लेते, अपडेट करते, तो यहाँ से प्रोडक्ट की इमेजेस पिक कर लेता है या वो भी अपलोड करनी पड़ती है। देखो सब ब्रोकन इमेजेस आ रही हैं, तो मतलब जैसे कलर अभी सेलेक्ट किया है वैसे ही इमेजेस को भी सेलेक्ट करना पड़ेगा वहाँ जाके, मतलब वैसे तो बहुत ऑड लग रहा है। थर्ड ऑप्शन बटन, बटन में हो सकता है कि सर्कल की जगह स्क्वायर या रेक्टेंगुलर हो जाएगा। ठीक है, बटन का मतलब क्या हुआ, फिर वो नाम लिखा हुआ आ गया जो ऑब्वियसली हमें नहीं चाहिए, तो बेटर है कि आप कलर ही चूज़ कर लो बस, अपडेट। कई चीज़ों में you know colour की बात हो रही है तो कलर ही आएगा, लेकिन बाकी चीज़ों में हम कुछ और लगा सकते हैं। शू साइज़ में भी ये ठीक है, पर शू साइज़ में कोई कलर तो होता नहीं है, तो ब्लैंक भी आ रहे हैं तो अच्छे लग रहे हैं। ठीक है, तो ये हमारा variable product ब्रेड क्रम, ये भी title, image, gallery, short description, colour variation, ठीक है ना। और एक चीज़ आप देख रहे हो कि ब्लैक पे ब्लैक, जब रेड कर रहा हूँ तो बर्गंडी, ग्रे कर रहा हूँ तो ग्रे, और येलो कर रहा हूँ तो येलो। ये क्यों है? क्योंकि जब मैं वेरिएशन सेट कर रहा था तब मैंने ये कर लिया था, जब मैं वेरिएशन सेट कर रहा था तब मैंने ये ऑप्शन कर लिया था, अदरवाइज़ आता नहीं। तो जो मैं हर बार यहाँ पे image डाल रहा था ना, वो इसी के लिए डाल रहा था। अगर मैं image नहीं डालता तो वो जो image आ रही थी ना ब्लैक या येलो, जो भी फ्रंट image थी वही आती रहती।
चाहे प्राइस आपको ब्लैक ब्लू ग्रे के ही दिखते हैं, लेकिन वो image वहाँ पे चेंज नहीं होती। वो image कब चेंज होगी? जब आप हर वेरिएशन के साथ image अलग लगाओगे तभी चेंज होगी, अदरवाइज नहीं होगी वो, ठीक है ना। और वैसे तो अभी मैंने प्राइस सेम रखा है, मान लो कि अगर कोई ऐसी चीज़ आप सेल कर रहे हो जिसका क्वांटिटी या कोई भी वेरिएशन के हिसाब से प्राइस अलग अलग है, तो जितने भी वेरिएशंस बने हैं ना, ये ब्लैक टेन, ब्लैक इलेवन, ब्लैक ट्वेल्व, इसको ओपन कर करके इनका जो प्राइस डिफ्रेंसिएशन है एक हज़ार पचास, ग्यारह सौ, ग्यारह सौ पचास, बारह सौ, बारह सौ पचास, वो सब देना पड़ेगा आपको। तो टाइम टेकिंग है ये चीज़, इसलिए भी, भी ई कॉमर्स में product डालने की मेहनत है। फ्रंट पेज तो you know एक घंटा, क्योंकि आजकल तो टेम्पलेट से बन जाता है, तो एक घंटे में शायद होम पेज बन जाएगा आपका। और कैटेगरी पेज और Product पेजेस तो अपने आप ही बने हुए होते हैं, थोड़ी बहुत सेटिंग करनी होती है, बाकी बस होम पेज की मेहनत है। बाकी जो फीचर्स आप डालोगे वो थोड़ा सा टाइम लगता है, otherwise in a single day e commerce site easily बन सकती है। मतलब मेरे सारे वीडियोस भी देख के अगर बनाओगे ना, तो चलो बहुत सारे हैं, तो विद इन अ वीक आप एक अच्छी ई कॉमर्स साइट बना लोगे, ठीक है। तो दिस वे आपने पहले Product बनाया जिसमें बेसिक डिटेल्स डाली, कैटेगरी चूज़ करी जैसे नॉर्मल यूजुअली करते हैं हम, इमेजेस डाल दी, ठीक है ना, शिपिंग वगैरह, इन्वेंट्री और जर्नल में इस बार प्राइस तो था नहीं, लिंक Products अभी है नहीं करने के लिए, तो पहले Attributes क्रिएट किए, फिर उन्हीं Attributes में जिस चीज़ का वेरिएशन बनाना था उसको टिक कर दिया। कैसे टिक किया? जैसे कलर का बनाना था तो कलर पे यूज एज वेरिएशन पे क्लिक कर दिया, और जब ये टिक किया तो ये यहाँ पे आने शुरू हो गए, मतलब आए नहीं तो मैंने क्या ऑप्शन लिया, create variation from all attributes, तो लिया तो जो जो भी पांच कलर और सात साइजेस थे, five into seven thirty five variations automatically create हो गए। आप देख सकते हो तीन पेज बन गए यहाँ पे, और सबका आप डिफरेंट डिफरेंट प्राइस दे दो, image चेंज करनी है, एस के यू चेंज करना है, वो सब कर लो। और यहाँ पे आके फिर डिफ़ॉल्ट वैल्यू चूज़ कर लो कि बाय डिफ़ॉल्ट कौन सा कलर और कौन सा साइज़ दिखाना है, तो जब भी यूज़र उस पेज पे जाएगा तो वही चीज़ आएगी, ठीक है। फिर मैंने वेरिएशन स्वैचेस डाला तो उससे थोड़ी सी लुक एंड फील ऑब्वियसली अच्छी हो गई हमारे पेज की, जो पहले बहुत ड्रॉप डाउन में बहुत बेसिक सा लग रहा था, ठीक है ना। अब थोड़ा सा you know modern C look site दे रही है, पहले बहुत बेसिक सी दे रही थी। बाकी डिस्क्रिप्शन मैंने बता दिया, एडिशनल इन्फॉर्मेशन जो आपने Attributes बनाए थे वो सब यहाँ आ जाता है, और वो सब बाद में एज ए फिल्टर भी यूज़ होगा, इसलिए हमने Attributes बनाए हैं, ठीक है। अदरवाइज़ तो ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल सकता था, लेकिन क्यों डालना, तो फिर वो फिल्टर वाला काम नहीं होता। तो फिल्टर वाला काम करने के लिए हमें Attributes तो बनाने थे, Attribute से वो काम अपने आप हो जाएगा, तो वो करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो दिस वे आप अपनी वेबसाइट में Variable product क्रिएट कर सकते हो जिसमें ऐसे Variations होंगे, ठीक है। तो अब हम फटाफट से एक दूसरा देख लेते हैं जो फटाफट से बनाएंगे, क्योंकि उसके Attributes हम क्रिएट कर चुके हैं। तो हम इसको अपडेट करके अब अगला Product जो है हमारी है shirt. तो यहाँ पे मैंने एक्चुअली shirt की कैटेगरी भी नहीं बनाई हुई, तो मुझे कैटेगरी में भी जाना पड़ेगा पहले। और मेंस के अंदर मेंस शूज़ और जैकेट्स तो बनाया हुआ है, लेकिन मुझे मेंस शर्ट्स एक कैटेगरी बनानी पड़ेगी और उसको डालना पड़ेगा अंडर मेंस, ठीक है ना। ये कैटेगरी जो है इसकी पेरेंट कैटेगरी बना दी मेंस, ऐड न्यू कैटेगरी, ठीक है। तो मेन शर्ट्स ऐड हो गया यहाँ पे, ठीक है, बढ़िया। अभी मैं चलता हूँ फिर से एक बार Attributes में, जहाँ पे क्या गलती करी है मैंने, यहाँ पे टी shirt साइज़ लिख दिया, वो एक्चुअली shirt साइज़ आएगा। तो कुछ नहीं करना, सिंपल इसको एडिट करना है, shirt साइज़, परफेक्ट। अब यहाँ पे ये देख लेंगे कैसे लगाना है कलर image बटन, देख लेंगे। कलर का तो हमने सेट कर दिया, तो कलर का तो वैसे ही आएगा। बाकी साइज़ के लिए बाय डिफ़ॉल्ट जो आ रहा है पहले वो आने तो फिर देख लेंगे। तो ठीक है, अपडेट कर दिया मैंने इसको। अभी फिर मैं Products में आके ऐड न्यू Product पे क्लिक करता हूँ सीधा। ऐड न्यू Product के अंदर मैंने जो shirt डालनी है, shirt का जो नाम देना है मैंने ऐसा नाम देना है, ठीक है। shirt का नाम ये रखेंगे हम, तो कॉपी पेस्ट किया। डिस्क्रिप्शन अभी कुछ भी डाल सकते हैं, ठीक है। तो copy paste paste copy and paste, ठीक है। दो पैराग्राफ्स डाल दिए। अब यहाँ पे मेंस शर्ट्स कैटेगरी ले लो, मेंस भी चाहो तो ले सकते हो, ठीक है। जब मेंस पे जाएंगे तो शूज़, जैकेट्स, shirt सब कुछ आ जाएगा। फिर लेफ्ट साइड में फिल्टर्स होंगे या राइट साइड में, जैसे आप सेट करना चाहो अकॉर्डिंगली आप फिल्टर कर सकते हो, ठीक है। तो पहले नाम दिया, फिर डिस्क्रिप्शन दिया, फिर कैटेगरी दी, फिर उसके बाद मेन image और फिर उसके बाद गैलरी इमेजेस। तो देखते हैं इमेजेस मैंने डाउनलोड करी है या मुझे करनी है अभी डाउनलोड। I think करनी है डाउनलोड अभी, बट मैंने ओपन करके रखी हुई है, तो फटाफट से डाउनलोड कर लेते हैं। सेव एज, जिससे इसका नाम है ब्लू shirt, सेव। फिर ये येलो shirt, रेड shirt, ठीक है। और एक ये बैक साइड का दिया हुआ तो इसको भी ले सकते हैं हम। नॉर्मल shirt बैक के नाम से सेव कर देते हैं इसको। चलते हैं अपनी वेबसाइट पे, सेलेक्ट फाइल्स पे, डेस्कटॉप पे, और ये चारों इमेजेस जो हैं पहले लोड कर देते हैं, फिर अकॉर्डिंगली यूज़ कर लेंगे। तो पेज चलो ब्लू देखते हैं एक बार Product नेम में क्या है, कट करके देखना पड़ेगा। White striped men polo white T shirt, अच्छा मतलब वो जो पैटर्न है उसको कलर में काउंट नहीं कर रहे, इसको वाइट में काउंट कर रहे हैं वो वाइट, ठीक है। और टी shirt लिख रहे हैं एग्जैक्टली, वैसे तो है तो टी shirt ही, ठीक है। तो कोई बात नहीं, अब जो कर दिया कर दिया मैंने। अब इसके अंदर हम सही लिखा है वैसे, मरून वाइट टी शर्ट, तो मरून की बात हो रही है बेसिकली यहाँ पे, तो मरून वाली डालूंगा, देखते हैं। तो इसके अंदर भी हम आके क्या करने वाले हैं, Variable product, प्राइस हट गया, टैक्सेबल जो भी है वो आप चूज़ कर लो। इन्वेंट्री के अंदर आप एस के यू, जैसे मैंने क्रिएट नहीं किया इसका, तो एस के यू बताता हूँ, जैसे बी वर्डप्रेस प्रो, सपोज मेरी वेबसाइट का नाम है तो ब्रांड ले लो इसको, and striped man polo neck maroon white T shirt, ठीक है। कोई ब्रांड नहीं है बेसिकली इसका। जैसे शूज़ के अंदर कैंपस ब्रांड था, इसके अंदर ऐसा कोई आई बॉगलर लिखा तो है वैसे, तो यूज़ कर सकते हैं इस आई बॉगलर को भी। Striped man, striped man polo neck maroon, चलो देखते हैं कैसे देंगे, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड सा हो रहा है। आई बॉगलर के लिए ई दे देते हैं। फिर स्ट्राइप्ड मैन कलर के लिए हम मरून वाइट देंगे, और टी शर्ट है तो टी दे देंगे बस, टी फॉर टी शर्ट। ये दो कोड कलर्स के हो गए, स्ट्राइप्ड मैन और ये आपका ब्रांड हो गया, ठीक है। इनेबल stock मैनेजमेंट हंड्रेड दे दिया अभी, एंड कैटेगरी चूज़ कर लिया, image डाल लेते हैं मरून वाली मेन image ये वाली, और बाकी सब जाएंगी गैलरी इमेजेस के अंदर। वन टू एंड थ्री, ठीक है। इन्वेंट्री शिपिंग में हम वेट इसका 200 ग्राम्स अगर ऐसा ले लें तो हम, या 400 ग्राम्स कुछ भी ले लो अभी तो। डायमेंशन इसकी क्या ही ले सकते हैं हम, हाइट और विड्थ की बात करें तो हाइट अप्रॉक्सीमेटली सेंटीमीटर्स, चलो आइडिया नहीं हो रहा, छोड़ दो। shirt या टी शर्ट में क्या ही देना, इस कैटेगरी में आएगा ये। लिंक प्रोडक्ट छोड़ दो अभी, Attributes में आ जाते हैं। कलर लेना है ऐड कर लो, एंड shirt साइज़ या टी शर्ट साइज़ जो भी है, वैसे तो अलग अलग होना चाहिए था, ऐड कर लो। कलर के अंदर हमारे पास एक है अभी जो मरून है ना इसके लिए बरगंडी ले लेता हूँ, एंड ब्लू, ब्लू है ब्लू ले लेता हूँ, और एक येलो है येलो ले लेता हूँ। चलो अभी के लिए ये ले लो। फिर हम साइज़ की बात कर रहे हैं तो Select ऑल, ठीक है, और इन दोनों को ही मैंने एज ए Variation यूज़ करना है, तो टिक करके Save Attributes पब्लिश, यहाँ पे अभी सेव हो जाए। फिर व्यू Product पे क्लिक कर दिया मैंने, न्यू टैब पे खुल गया ये, और stock एंड अनअवेलेबल, चलो वो देख लेंगे हम। image आ गई, second third fourth, make sure same size होना चाहिए, छोटा बड़ा अभी है। डिस्क्रिप्शन मैंने जो दिया था वो आ गया, जो मैंने Attributes क्रिएट किया था वो आ गया, रिव्यूज़ अभी है नहीं, ठीक है। तो अभी यहाँ पे ये जो shirt है इसके कुछ Product डिटेल्स में चलते हैं, यहाँ पे रीड मोर पे चलते हैं, चलो पूरा कॉपी कर लेते हैं इसको, कॉपी टी shirt के पेज पे आ गए, शॉर्ट डिस्क्रिप्शन में चल के पेस्ट किया, लेकिन ऐसा इशू आ रहा है, तो इसको सॉर्ट करने के लिए एक छोटा सा काम करके देख रहा हूँ मैं, ठीक है। वर्ड पैड या डॉक्यूमेंट फाइल के अंदर इसको पेस्ट करो, इसमें भी ऐसे ही आ रहा है, ओके। अगर हम इसको एक्सेल में पेस्ट करें तो, तो भी ऐसे ही आ रहा है, लेकिन अगर यहाँ से मैच डेस्टिनेशन करें तब भी ऐसे ही आ रहा है। तो ठीक है, ये ऐसे ही आएगा, तो फिर लास्ट टाइम की तरह मुझे इसको ठीक करना पड़ेगा। स्टाइल कोड की ऐसे ज़रूरत नहीं है, पैक ऑफ वन की ज़रूरत नहीं है, फैब्रिक कॉटन ब्लेंड ठीक है, फिट, ठीक है। अब इसमें हमने बुलेट्स लगाने जो इशू आ रहा है तो इसमें अब देख लेते हैं इसमें से कौन कौन सी चीज़ें दिखानी है। अभी तो हमने सारी डाल दी हैं।
ठीक है, reversible no suitable for western wear हटा सकते हैं। स्ट्राइप पैटर्न साइज एक्सेल हटा सकते हैं। आइडल फॉर मेन हटा सकते हैं ये, ठीक है। तो पोलो ऊपर लिखा हुआ है तो फिर यहाँ पे दिखाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये दे दिया, अपडेट करते हैं। थोड़ा सा खाली खाली लग रहा था ना, अब थोड़ा सा पेज लगेगा कि हाँ कुछ है पेज पे, ठीक है। अभी हमने Attributes तो डाल दिए लेकिन उन Attributes से वेरिएशन नहीं बनाया, तो अब चलते हैं हम सीधा Variations के अंदर, Variations में, और Variations में जाके create variation from all attributes, तो दो ही Attributes हैं, तो कलर पाँच हैं और दूसरी चीज़ साइज़ जो है वो कलर तीन ही है, सॉरी इस बार shirt के तीन ही हैं, टी shirt के साइज़ पाँच है तो थ्री फाइव तो फिफ्टीन हो गया, तो पंद्रह Variations यहाँ पे ऐड हो गया, ठीक है। पहले ब्लू, फिर बर्गंडी, फिर येलो, ठीक है। तो ब्लू के अंदर गए, तो अगर चाहते हो कि वो पहले जैसा हो कि जो भी वेरिएशन चूज़ करें इसका प्राइस हज़ार रुपये दे दो। ब्लू ऐसे ही बर्गंडी का कर लेते हैं ग्यारह सौ, और येलो को कर लेते हैं बारह सौ, ठीक है। सेव चेंजेस, पेज अपडेट करेंगे, पेज पे चलते हैं, रिफ़्रेश करते हैं, तो देखते हैं स्वैचेस के हिसाब से आ गया, एग्जैक्टली आ गया एकदम बढ़िया। इमेजेस अभी पेज लोड हो रहा आ जाएगी। तो ये सब चीज़ें आ गई। अगर आप शॉर्ट डिस्क्रिप्शन नहीं दिखाओगे तो ये ऑटोमेटिकली ऊपर हो जाएगा, पर जगह थोड़ी खाली हो जाएगी, या तो फिर image छोटी रखो। तो image के साइज़ के हिसाब से अभी सारी चीज़ें ठीक आ रही हैं बाय डिफ़ॉल्ट, ठीक है। अभी कुछ भी नहीं देखो प्राइस वगैरह दिखा रहा क्योंकि मैंने बाय डिफ़ॉल्ट फिर से सेट नहीं किया। तो पेज पे जाके Variations पे जाके डिफ़ॉल्ट के अंदर ब्लू एंड लार्ज ये चूज़ कर लेते हैं, सो that कि कुछ एटलीस्ट प्राइस तो लिखा हुआ है ना, अदरवाइज पेज पे प्राइस नहीं होगा तो और सा लगता है देखने में।
रिफ्रेश करते हैं, ठीक है, आ गया। हंड्रेड इन stock मैंने हंड्रेड दिया था तो आ गया, ठीक है। अब ये बाकी में क्रॉस क्यों लगा हुआ पता है? क्योंकि बाकियों में मैंने कुछ दिया ही नहीं अंदर, इसलिए वो बोल रहा है नॉट अवेलेबल, stock ही नहीं है उसका। लेकिन अगर मैं दे दूँ तो सब एनेबल हो जाएंगे। देखो कैसे Variations, सिर्फ प्राइस देना और कुछ भी नहीं। और image भी लगानी है जो कि अभी तो नहीं लगा रहा मैं, चलो बस सेव चेंजेस, ठीक है। तो पहले जिसको ये ऑप्शन नहीं पता तो वो सिंपल प्रोडक्ट में क्या करेगा, हर कलर के सारे साइजेस बताएगा। तो तीन कलर, और जैसे हमने एक ही पेज पे पंद्रह वेरिएशन बनाए तो वो पंद्रह पेजेस बनाएगा। सेम इमेजेस बार बार यूज़ करोगे, सेम कंटेंट बार बार यूज़ करोगे, साइट का लोड बढ़ेगा, साइट स्लो हो जाएगी, होस्टिंग ज़्यादा लेनी पड़ेगी, ठीक है। अब सारे एनेबल होगा देखो, लेकिन जब रेड लूँगा तो फिर क्रॉस होंगे, येलो लूँगा तो फिर क्रॉस होंगे क्योंकि बाकियों में है ही नहीं। और इसमें लेंगे अभी medium, स्मॉल, सब अवेलेबल हैं, ठीक है ना। तो ये आपका दूसरा एक product, variable product पेज बन गया, ठीक है ना। होपफुली आपको समझ में आ गया होगा ये कैसे बनाते हैं। सिंपल है, ज़्यादा कुछ नहीं है, बस मेन फोकस आप Attributes पर रखो और Attributes से वेरिएशन कैसे बनाना है, कौन कौन से Attributes का वेरिएशन बनाना है वो बस पता होना चाहिए। अगर वो चीज़ समझ में आ गई तो फिर यू आर सॉर्टेड, आराम से कर लोगे। तो इतनी बात कर लेते हैं इस वीडियो में। See you in the next video, thank you.